Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ की maths NCERT chapter number seven coordinate geometry के ऊपर बेस्ड एक बेहतरीन केस स्टडी। बहुत ही इंपॉर्टेंट केस स्टडी है, बहुत ध्यान से समझना इस केस स्टडी को। इस केस स्टडी के आने के मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए केस स्टडी किसके ऊपर बेस्ड है, मेजरिंग फ्यूल आउटपुट के ऊपर। तो क्या कह रही है case study? A person is riding his bike on a straight road towards east from his college to city A and then C to B. At some point to, uh, at some point in between city A and city B, he suddenly realized that there is not enough petrol for the journey. Also, there is no petrol pump on the road between these two cities. ठीक है, केस स्टडी आप समझ गए होंगे। देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, रोड है हमारी, है ना, बिल्कुल स्ट्रेट रोड है। अब यहाँ पर देखिए ये बाइक चल रही है, कॉलेज से स्टार्ट हुआ ये, और कॉलेज से हमारे पहले ये गया सिटी ए की तरफ, देन सिटी ए से फिर सिटी बी की तरफ ये जा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसने क्या बता रखा है हमारे को, एक तो ये बता रखा है कॉलेज से लेके सिटी ए तक का डिस्टेंस, यहाँ पर ऑब्जर्व करनी पड़ेगी, टू रूट टू किलोमीटर है, और आपको सिटी ए से सिटी बी का डिस्टेंस दिया हुआ है सिक्स रूट टू। ये दो चीजें आपको गिवन है। और आपको क्या गिवन है, सिटी ए के कोऑर्डिनेट्स आपको गिवन है टू और वाई, और सिटी बी के कोऑर्डिनेट गिवन है एक्स और एट, ठीक है। ये आपको कॉलेज का है। अब देखो कॉलेज के कोऑर्डिनेट्स आपको गिवन नहीं है। सबसे पहले मैं कॉलेज के कोऑर्डिनेट्स आपको बता देता हूँ। देखो ये कॉलेज जो है इसके कोऑर्डिनेट आपको पता नहीं, तो कॉलेज के कोऑर्डिनेट क्या होंगे यहाँ पर, कॉलेज जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ पर। तो स्टार्टिंग पॉइंट जब भी कोई होता है ना, जब भी स्टार्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है स्ट्रेट लाइन है और हमारे को कोऑर्डिनेट नहीं दिए हुए, तो इसके कोऑर्डिनेट को स्टार्टिंग पॉइंट, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, तो यहाँ पे इसके कोऑर्डिनेट जो होंगे वो क्या होंगे, जीरो जीरो होंगे। क्या होंगे इसके जो कोऑर्डिनेट होंगे वो क्या होंगे, जीरो के। कॉलेज के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, जीरो जीरो। क्लियर है। चलो तो ये समझ गए हम, इसके कोऑर्डिनेट जो होंगे वो जीरो जीरो होंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अपने को y और x यहाँ पर निकालना हो सकता है, शायद अपन जब क्वेश्चन रीड करेंगे जब देखते हैं क्या क्या यहाँ पर निकालना है। तो ये हमने ऑब्जर्व कर लिया इसको केस स्टडी को। अब क्वेश्चन को करते हैं। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारे पास में, the value of y is equals to, आपको y की वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए y दिख रहा है ना आपको, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, इस y की वैल्यू। तो इस y की वैल्यू को कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए यहां पर आपको पता है कॉलेज से लेके सिटी ए तक का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है टू रूट टू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेंगे, है ना, और डिस्टेंस फॉर्मूले के इक्वल में हम ये टू रूट टू रख सकते हैं, क्योंकि ओ ए का डिस्टेंस हमें पता है। तो हम लिख सकते हैं कि ओ ए जो है वो टू रूट टू हमारे को दिया हुआ है, टू रूट टू किलोमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो ओ ए हम अपनी तरफ से डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेंगे यहाँ पर, और ओ ए का डिस्टेंस निकालने की कोशिश करेंगे। तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। ये डिस्टेंस हमारी तरफ से, और वैसे क्वेश्चन ने हमारे को क्या दिया रखा है, टू रूट टू हमारे को दे रखा है। तो हम एक बार डिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो देखो x two minus x one का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या कैसे करेंगे, देखिए इसको अपन मान लेते हैं जीरो जीरो, इन पॉइंट को मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, और ये पॉइंट हो जाएंगे हमारे एक्स टू और वाई टू, ये वाले पॉइंट हो जाएंगे एक्स टू और वाई टू। क्लियर है। अब इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए x two minus x one का होल स्क्वायर, तो एक्स टू क्या है हमारा two, two minus x one क्या है जीरो, तो टू माइनस जीरो का होल स्क्वायर क्या होगा, टू ही होगा, ठीक है। प्लस वाई टू क्या है हमारा, वाई ही है, और वाई टू और वाई वन क्या है हमारा जीरो है, तो वाई माइनस जीरो का होल स्क्वायर क्या होगा, वाई होगा, तो टू का स्क्वायर है ना। अब देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू का स्क्वायर क्या होगा फोर प्लस वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर होगा, इज इक्वल टू इक्वल में क्या रखेंगे हम टू रूट टू रखेंगे। क्लियर है, ये टू रूट टू इक्वल में चलेगा। अब देखो फोर प्लस वाई का स्क्वायर, अब ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, अब ये सॉल्व नहीं होगा तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इसका स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि हमें पता है इस स्क्वायर से रूट कट जाएगा, लेकिन हमने एल एच एस में स्क्वायर करा तो आर एच एस में भी हमें करना पड़ेगा, तो इस स्क्वायर से हम रूट काट सकते हैं। तो ये हो गया हमारा four plus y square is equal to, यहाँ पर देखिए इसको ध्यान से करना, टू का स्क्वायर क्या होता है फोर और रूट टू का स्क्वायर क्या होता है टू, तो फोर इंटू टू कितना हो जाएगा हमारा एट हो जाएगा, तो ये बन गया हमारा एट। तो y square is equal to eight, four को हम ट्रांसपोज करेंगे तो माइनस फोर, तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी फोर, वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वाई स्क्वायर की वैल्यू फोर है तो वाई की वैल्यू आएगी प्लस माइनस टू। अब देखिए जो यहाँ पर y आएगा, इस y ये नेगेटिव पॉसिबल नहीं है हमारा, माइनस टू पॉसिबल नहीं है, तो y जो होगा वो क्या होगा प्लस टू पॉसिबल होगा, तो यहाँ पर आंसर जो होगा प्लस टू होगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्लियर है, यहाँ पर y जो होगा वो नेगेटिव पॉसिबल नहीं है, तो पॉजिटिव वैल्यू यहाँ पर पॉसिबल है, तो प्लस टू हमारा क्या होगा y होगा। क्लियर है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। The value of x is equals to, x की वैल्यू अपने को फाइंड करनी है। यहीं पर देखो आपको यहाँ पर x नजर आ रहा है, ये x नजर आ रहा है, इस x की वैल्यू को अपने को क्या करना है फाइंड करना है। अब ये x की वैल्यू के लिए हमें यहाँ का डिस्टेंस लेना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए आपको सिक्स रूट टू दे रखा है, सी टी ए से लेके सी टी बी तक का सिक्स रूट टू दे रखा है, तो हम क्या करेंगे सी टी ए से सी टी बी तक का डिस्टेंस निकाल लेंगे। हमें दे तो सिक्स रूट टू रहा है, लेकिन हम फॉर्मूले के बेस के ऊपर इसका डिस्टेंस निकालेंगे और देन फिर एक्स की वैल्यू हम यहाँ पर फाइंड कर लेंगे। क्लियर है। तो चलिए हम इसको भी करते हैं। यहाँ पे हम हटा देते हैं ये वाला पार्ट, ठीक है, और ये वाला पार्ट, और हमारे पास में क्या आ गया, आप हमारे पास में डिस्टेंस आ गया सिटी ए से लेके बी तक, तो ए बी का डिस्टेंस है और ए बी का डिस्टेंस कितना दिया हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन में सिक्स रूट टू किलोमीटर, ठीक है। अब देखिए ये एक्स टू और वाई टू है, ये x two y two coordinate थे, इसको हम कह देते हैं ये एक्स वन वाई वन हो गया, ये एक्स वन वाई वन हो गया। अब इनके हम आंसर्स निकाल लेते हैं। तो देखो एक्स टू कितना है हमारा, यहाँ पर एक्स टू है हमारा टू और एक्स वन कितना है एक्स, तो टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, टू माइनस एक्स का whole square plus y two कितना है हमारा, वाई टू है हमारा वाई, लेकिन वाई हमने अभी निकाला था क्या टू, तो टू पुट करना है हमारे को, तो वाई टू में टू और वाई वन कितना है एट, टू माइनस एट का होल स्क्वायर है ना, और इक्वल में हमारा क्या चलेगा, इक्वल में चलेगा सिक्स रूट टू, अभी स्पेस नहीं है आप लिख सकते हो। तो टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर अपने को ओपन करना आना चाहिए। कैसे करते हैं टू माइनस एक्स का स्क्वायर, देखो आप क्या करो टू का स्क्वायर कर दो फोर, और फिर आप इसको मल्टीप्लाई, फिर ये माइनस है, ये बीच में माइनस है तो माइनस लगा दिया, और फिर आप ऐसे कर लो two into x two x two x into two कितना होता है फोर एक्स, तो फोर एक्स, ये अप्रोच बता रहा हूं मैं, और फिर ये लास्ट वाले का square plus x square plus आएगा प्लस एक्स स्क्वायर, इस तरीके से आप कर सकते हो। और बाकी तो आपको ए माइनस बी के होल स्क्वायर से आपको ओपन करना ही है इसको। तो four minus four x plus x square ठीक है, प्लस टू माइनस एट का होल स्क्वायर करेंगे तो हम कितना आएगा, टू माइनस एट का होल स्क्वायर। देखो दोनों वैल्यू है तो इसको तो आप ए माइनस बी के होल स्क्वायर से ओपन करना जरूरी नहीं है। टू माइनस एट करो तो टू माइनस एट होता है माइनस सिक्स, और माइनस सिक्स का होल स्क्वायर क्या होगा, सिक्सटी, थर्टी सिक्स, प्लस का थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा हमारा, प्लस का थर्टी सिक्स। क्लियर है। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो थर्टी सिक्स प्लस फोर कितना हो गया, फोर्टी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सॉल्व होके हो जाएगा फोर्टी, ये प्लस का एक्स स्क्वायर है, माइनस का फोर एक्स है और प्लस का forty is equals to, equal में क्या चल रहा है, सिक्स रूट टू। अब देखिए यहाँ पर ये सॉल्व तो होगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से इसका स्क्वायर करेंगे, तो स्क्वायर से ये रूट कट हो जाएगा। ऐसे ही एल एच एस में स्क्वायर किया तो आर एच एस में भी करना होगा, तो ये सॉल्व होकर हमारा हो जाएगा x square minus four x plus forty, और ये हो जाएगा हमारा सिक्स के, सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स और रूट टू का स्क्वायर होता है टू, तो थर्टी सिक्स इंटू टू कितना होता है सेवेंटी टू, ये हो गया सेवेंटी टू। तो x square minus four x is equal to seventy two minus forty, तो x square minus four x is equal to चालीस पचास साठ सत्तर, ये आ गया हमारा थर्टी टू, ठीक है। तो x square minus four x इसको इधर ले आओ तो minus thirty two is equal to zero बन रहा है हमारा। कितना बन रहा है, x square minus four x minus four x minus thirty two is equal to zero. अब आपको थोड़े से क्या देखने पड़ेंगे यहाँ पर, फैक्टर्स देखने पड़ेंगे। तो फैक्टर्स यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर फैक्टर्स हमारे क्या आ रहे हैं बताइए। तो फैक्टर्स आ रहे हैं हमारे एक्स स्क्वायर, अगर मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे हम तो x square minus four x minus thirty two, अगर हम इसकी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करें तो इसकी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करने पे क्या आएगा, आठ और चार आएगा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर माइनस माइनस का ही लेते हैं, minus eight x plus four x और माइनस थर्टी टू। पेयर बनाएंगे तो एक्स आएगा तो एक्स माइनस एट प्लस यहाँ पे फोर रहेगा एक्स माइनस एट, तो एक तो बन रहा है हमारा एक्स प्लस फोर, ये देखिए एक्स प्लस फोर, और एक बन रहा है हमारा एक्स माइनस एट। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी माइनस फोर, एक्स की वैल्यू आएगी पॉजिटिव एट, ठीक है। तो माइनस फोर क्या हमारा पॉसिबल है, माइनस फोर हमारा पॉसिबल है नहीं, हमारा क्या पॉसिबल है, पॉजिटिव एट पॉसिबल है। तो हम क्या लेंगे यहाँ पर पॉजिटिव एट। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा यहाँ पर, पॉजिटिव एट कहाँ पर, ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी हमारा क्या होगा यहाँ पर, सही होगा। क्लियर है बात, ठीक है। चलो बढ़े आगे, बढ़ते हैं आगे। तो ये अपना क्वेश्चन हो गया। देन उसके बाद में हमारे पास में थर्ड है, if M is any point exactly in between C T A and C T B then coordinates of M are. देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, ये सब रब कर देते हैं अब अपन, ठीक है। ए एक्स और वाई की वैल्यू हम निकाल ही चुके हैं, अब इसको हटा देते हैं।
अब देखो यहाँ पर क्या दे रहा है अपने को, अपने को कह रहा है ये कि if M is any point exactly in between C T A and B, तो कोऑर्डिनेट आपको बताने हैं एम के, सी टी ए और सी टी बी, ये है ना अपने सी टी ए और सी टी बी, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, तो इनके बीच में क्या है कि कोई एम है और इसने कहा है एग्जैक्टली बिटवीन, देखो इसने कहा है, uh, the if M is any point exactly in between C T A and B, बिल्कुल मिड में है, ध्यान रखना, तो मिड में हम रखेंगे, तो सी टी ए ये थी, सी टी बी ये थी, तो मिड में हमारा क्या है, पॉइंट एम है, ठीक है। सी टी ए के कोऑर्डिनेट आपको दिए हुए टू वाई और सी टी बी के कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं आपको एक्स एट, और यहां पर बीच में हमारा क्या है, एम कोऑर्डिनेट, एम पॉइंट है, बिल्कुल मिड में है। कहां पर है ये, ये बिल्कुल मिड में है। अब देखिए हमें क्या निकालना है, देखिए वाई हमने निकाल दिया, वाई हमने कितना निकाला था अभी, वाई हमने निकाला था एट, है ना, नहीं एक्स निकाला था, सॉरी एक्स हमने निकाला था एट और वाई हमने कितना निकाला था, शुरू में निकाला था वाई टू, ये तो हमारे पास में अवेलेबल है। हमें क्या करना है, हमें इसके कोऑर्डिनेट निकालने हैं, किसके कोऑर्डिनेट, इसके। तो हम सेक्शन फॉर्मूले का यूज करेंगे यहाँ पर। देखिए सेक्शन फॉर्मूले में M one ratio M two कितना हो गया, वन रेशो वन हो गया यहाँ पर, ध्यान रखना, क्योंकि ये मिड पॉइंट है और मिड पॉइंट होता है तो वो क्या होता है, ये सेक्शन में डिवाइड करेगा वन रेशो वन में, तो वन रेशो वन हमारा M one ratio M two आ गया। अब जब भी अगर मिड पॉइंट होता है ना तो यहाँ पर एक फॉर्मूला यूज कर सकते हो आप, क्या, कि जो कोऑर्डिनेट निकलेंगे इसके वो x one plus x two divide by two और y one plus y two divide by two के फॉर्म में निकलेंगे, अगर जब भी मिड पॉइंट दिया हुआ हो। ये देखिए एम वन एक्स टू के फॉर्मूले से ही बना है, क्योंकि एम वन तो वहां पर क्या होगा, वन होगा, तो one into x one M one into two, one into x two होगा तो एक्स टू होगा, और वन इंटू एक्स वन होगा तो एक्स वन ही होगा। तो उसी फॉर्मूले से ये फॉर्मूला बना है। थोड़ा सा उसको और एक्सपेंड करोगे ना आप मिड पॉइंट वाले को तो यही बनेगा। तो एक्स वन कितना है हमारा यहाँ पर, एक्स वन देखिए यहाँ पर एक्स वन अभी हमने निकाला था, देखिए इसको अपन कह देते, मान के चलिए ये वाला पॉइंट और ये ले रहा हूं, तो टू वाई को तो अपन ले लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसको हम बोल देते हैं x two y two, clear है। तो एक्स वन और एक्स टू कितना है, देखो यहाँ पर टू है और यहाँ पर कितना है एक्स टू, यहाँ पर तो एक्स वन टू है और यहाँ पर एक्स टू कितना है, ये हमने निकाला था अभी एक्स कितना निकाला था हमने, एट निकाला था, तो क्या हो जाएगा हमारा two plus eight divide by two. Similarly y one कितना है यहाँ पर, वाई वन है टू और वाई टू कितना है यहाँ पर eight divide by two, two plus eight divide by two करेंगे तो ten by five, ten by two आएगा और यहाँ पर भी टेन बाई टू आएगा, इसको रिड्यूस कर देंगे तो कितना आएगा फाइव और फाइव। तो कोऑर्डिनेट जो बन रहे हैं हमारे वो कितने बन रहे हैं, फाइव बाई फाइव। तो फाइव और फाइव हमारे यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स बन रहे हैं यहाँ पर, तो फाइव फाइव कौन सा है, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The ratio in which A divides the line segment joining the point O and M. देखिए आपको रेशियो बताना है in which A divides the line segment joining the point O and M. O and M देखो आप कहां पर है, ओ ये रहा, ठीक है, और एम ये रहा।
ठीक है, यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि भाई ओ तो हमारा ये रहा, ठीक है, और एम यहाँ तक है, इसको हटा दो। पहले अपन एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं, देख हाँ बस ठीक है, चलो पूरा फिगर बना देते हैं एक बार वापस से। यहाँ पर देखिए ये ओ है, यहाँ से स्टार्ट है और ओ से लेके एम कहाँ पर था, यहाँ पर मिड पॉइंट था ना ये ए और बी का, तो एम यहाँ पर है, तो ओ पॉइंट यहाँ पर है और एम यहाँ पर है। फिर इसने कहा कि सी टी ए बीच में आ रही है ना यहाँ पर, ये ये रही सी टी है, तो ये क्या कर रहा है, सी टी ए क्या कर रहा है, इसको डिवाइड कर रहा है, इस लाइन को डिवाइड करने की कोशिश कर रहा है, ये पॉइंट सी टी ए वाला पॉइंट। तो ये आपसे पूछ रहा है कि किस रेशो में डिवाइड कर रहा है, ये जो सी टी ए वाला पॉइंट है, ए पॉइंट जो है वो ओ एम को किस रेशो में डिवाइड कर रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये मान लेंगे हम ये के रेशो वन में डिवाइड कर रहा है, हमें नहीं पता तो हमने के रेशो वन मान लिया। अब इसके कोऑर्डिनेट लेके हम इसको सॉल्व कर लेंगे, सेक्शन फॉर्मूला यहाँ पर लगा देंगे। क्लियर है? तो सेक्शन फॉर्मूले का मदद से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए करते हैं हम इस क्वेश्चन को। पहले तो मैं इसको हटा देता हूँ, अब यहाँ पर कर लेते हैं। देखो यहाँ पर जो ये है हमारा कौन सा वाला पॉइंट, ये वाला, तो ये तो ओरिजिन है, तो जीरो जीरो मैंने आपको बताया ही था, इसमें तो कोई परेशानी नहीं, ये तो मैंने आपको जीरो जीरो बताया ही था। ठीक है, तो हम कर लेते हैं, हम के की वैल्यू या वन की, देखो वन आपको दिया हुआ है, दिया हुआ है ना वन, ये वाला के रेशो वन, ठीक है, और आपको इसके कोऑर्डिनेट यहाँ पर दिए हुए हैं, के रेशो वन तो मैंने बताया आपको के रेशो वन में डिवाइड करेगा, यहाँ पर इसके कोऑर्डिनेट दिए हुए जो डिवाइड कर रहा है ना उसके कोऑर्डिनेट है यहाँ पर, क्या है कोऑर्डिनेट, टू और वाई। तो देखो टू आपको यहाँ पर गिवन है, वाई तो नहीं है, तो टू गिवन है, तो हम क्या करेंगे इक्वल में टू रख लेंगे, हालांकि वाई भी हम निकाल चुके हैं यहाँ पर, तो हम यहाँ पर क्या कर लेंगे, तो वाई भी हम रख सकते थे, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ पर ये टू रख लेंगे। ठीक है, तो फॉर्मूला होता है हम हमारा, और के हमें निकालना है, तो फॉर्मूला क्या होता है हमारा एम वन एक्स टू, ठीक है, हम क्या रख रहे हैं, टू रख रहे हैं ना, तो टू एक्स रख रहे हैं हम, तो M one X two plus M two X one divided by M one plus M two is equals to, अब देखो यहां पर क्या रखेंगे हम, हम इक्वल में रखेंगे टू, ये वाला टू, क्योंकि ये जो इसका कोऑर्डिनेट निकलता है, जो हम, जो हमारी लाइन को डिवाइड करता है, जो सेक्शन में डिवाइड करता है, उसके जो कोऑर्डिनेट निकलते हैं वो इस फॉर्म में होते हैं। तो एक्स वाला कोऑर्डिनेट तो इस वाले फॉर्म में होगा और वाई वाला कोऑर्डिनेट किस फॉर्म में होगा, ये वाला कोऑर्डिनेट जो ये वाला है, ये किस फॉर्म में होगा, M one Y two plus M two Y one divide by M one plus M two के फॉर्म में। तो हमने तो एक्स वाला लिया ना इक्वल में, एक्स वाला टू लेके चल रहे तो M one X two plus M two X one divide by M one plus M two. अब देखो एम वन क्या है यहाँ पर, अगर हम देखें एम वन मैंने आपको बताया अभी के लिया मैंने, के रेशो वन में करा तो M one ratio M two, K है हमारा, के इंटू एक्स टू क्या है यहाँ पर देखो, तो हम क्या कर दें, इसको कर लेते हैं एक्स वन वाई वन और इसको बोल देते हैं कौन सा वाला, ये वाला, सॉरी ये पॉइंट एम निकाला था ना मैं, पॉइंट एम के क्या क्या निकाले थे हमने, फाइव और फाइव निकाले थे, ये पॉइंट एम था। तो ये एक्स वन वाई वन है और ये एक्स टू और वाई टू है, तो एक्स टू क्या है हमारा फाइव, plus M two यहाँ पर कितना है, एम टू है वन इंटू एक्स वन कितना है यहाँ पर, एक्स वन है zero divided by M one plus M two करेंगे तो k plus one is equal to यहाँ पर कितना आएगा टू। अब के इंटू फाइव करेंगे तो five k plus one into zero करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आएगा, तो कुल मिला के फाइव के ही रहेगा यहाँ पर, इसको हटा देते हैं, ठीक है, डिवाइडेड बाय यहाँ पर क्या है हमारा k plus one is equal to two. अब देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो five k is equal to two k plus two, तो फाइव के टू के को इधर ट्रांसपोज करेंगे तो five k minus two k is equal to positive two, तो ये हो जाएगा हमारा three k is equal to two, तो के की वैल्यू कितनी आ गई टू बाई थ्री। तो के रेशो वन में डिवाइड किया था इसने, के रेशो वन में, तो के की वैल्यू आ गई हमारी टू बाई थ्री और यहाँ पर है रेशो वन, तो two by three ratio one है, तो कुल मिला के क्या आ जाएगा टू रेशो थ्री। इसको कैसे सॉल्व करते हैं टू बाई थ्री रेशो वन को, तो टू बाई थ्री, इस रेशो का मतलब क्या होता है डिवाइड, तो डिवाइड वन। अब टू बाई थ्री इसको इंटू में चेंज करो तो इंटू वन बाय वन हो जाएगा, मतलब रेसिप्रोकल हो जाता ना, तो ये क्या हो जाएगा टू बाई थ्री ही रहेगा। टू बाई थ्री मतलब टू रेशो थ्री, मतलब अगर यहाँ पर टू बाई थ्री रेशो मान के चलो फाइव होता, ऐसे होता, के रेशो फाइव होता मान के चलो, मैं आपको समझा देता हूँ, ये के रेशो फाइव होता तो के की वैल्यू क्या रखते हैं हम यहाँ पर, इसको हटाते हैं एक मिनट, के रेशो फाइव होता तो के की वैल्यू तो हमने निकाली टू बाई थ्री, रेशो यहाँ पर होता फाइव, तो हम कैसे करेंगे इसको टू बाई थ्री, रेशो का मतलब क्या होता है डिवाइड, तो डिवाइड रखा और फाइव, ठीक है, लेकिन टू बाई थ्री इंटू में चेंज करेंगे तो ये फाइव बाई वन है तो ये वन बाई फाइव, अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा टू बाई फिफ्टीन, तो टू रेशो फिफ्टीन। तो आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हो, जब भी अगर ऐसी सिचुएशन हो two by three ratio five, तो आप क्या करो टू लिख लो और इसको ऐसे मल्टीप्लाई कर दो, थ्री इंटू फाइव तो फिफ्टीन, तो टू रेशो फिफ्टीन। ये आपको ध्यान रखना है, कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, तो ये कितना आया अपना यहाँ पर आंसर जो आया है वो आया था अभी हमारा two by three, two ratio three आया था, है ना। तो टू रेशो थ्री देखो भाई कहाँ पर है, two ratio three option D होगा, तो ऑप्शन डी जो है हमारा करेक्ट होगा टू रेशो थ्री। क्लियर है बात। चलिए आगे बढ़े, फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, if the person analyse the petrol at the point M, ठीक है, जो कि मिड पॉइंट है ए बी का, then what should be his decision, क्या सोचना चाहिए उसको बताओ। एक अगर उस पर्सन ने सोचा कि भाई पेट्रोल पंप जो है वो पॉइंट एम पे है, देखिए वो जा रहा है बाइक पे और उसको ऐसा लग रहा है कि यार ये पॉइंट एम है ना जो सिटी ए और सिटी बी की तरफ है, तो वो होगा यहीं पे होगा, इसी जगह पे होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो उसने ये ऑब्जर्व किया, उसने ये एनालिसिस किया कि जो पेट्रोल पंप है वो सिटी ए और सिटी बी की तरफ ही है, तो उसको क्या करना चाहिए इन चारों पांचों सिचुएशन में, क्या करना चाहिए? Should he travel back to college, क्या उसे वापस कॉलेज चल जाना चाहिए? Should try his luck to move toward city B, ठीक है, उसे ट्राई करना चाहिए कि यार उसे सिटी बी की तरफ जाए, उसके पेट्रोल मिल ही जाएगा। और शुड बी, अगर उसे एनालाइज हो रहा है ऐसा, उसे ऐसा लग रहा है, और should be travel back to city A, और वापस उसको सिटी ए में चल जाना चाहिए। अब देखो अगर वो सिटी ए में जाएगा तो भी तो पेट्रोल उसके कमी होगा, तो पेट्रोल उसके वैसे भी खत्म हो जाएगा। तो उससे अच्छा है कि वो आगे की तरफ ही जाए, वो पीछे क्यों जाए, आगे की तरफ ही जाए तो उसको मिल ही जाएगा पेट्रोल पंप। ठीक है, तो उसे एक तरह से लक आजमाना चाहिए अपना। तो should try his luck to move towards city B, तो उसको अपना लक आजमाना चाहिए। तो ऑप्शन बी क्या होगा, करेक्ट होगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.